हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल पर। नमस्कार। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी BTC DElEd 3rd Semester से, जो आपका पेपर नंबर 1 है, शैक्षिक मूल्यांकन, क्रियात्मक शोध एवं नवाचार, यानी कि educational evaluation, action research and innovation. उसके तहत जो है ये आपका टॉपिक आपके सामने है, मूल्यांकन के विविध प्रकार, यानी कि वेरियस टाइप्स ऑफ इवैल्यूएशन। तो मूल्यांकन के कितने प्रकार देखने को मिलते हैं उसके बारे में जो है यहाँ से हम बात करना शुरू करेंगे। इसका मैं आप लोगों को मैं बता दूं जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मेन मेन, वो मैं आपका इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यहाँ पर बता रहा हूँ। बाकी फुल कोर्स आपका अनअकैडमी पर अवेलेबल है, आप लोग वहाँ पर जाकर के, अ, उसको देखना बिल्कुल से मत भूलिएगा। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों, अगर मूल्यांकन के विविध प्रकार को लेकर के बात की जाए, यानी कि मूल्यांकन के प्रकार यानी टाइप्स ऑफ इवैल्यूएशन, तो इसमें क्या है, कुछ पॉइंट्स को, अ, जो है सबसे पहले हम समझ लेते हैं जो बिंदु यहाँ पर लिखे हुए हैं। जैसे लिखा है कि मूल्यांकन के तहत छात्रों के व्यवहार का मात्रात्मक व गुणात्मक व्याख्या की जा सक की जाती है। कहने का मतलब ये है कि जब भी आप इवैल्यूएशन की बात करते हो, आप मापन को पढ़ के आए, आप मूल्यांकन को पढ़ के आए, आप अनअकैडमी से भी पढ़े होंगे, यहाँ से भी, दोनों में मैंने बताया कि मूल्यांकन में दो प्रकार की चीज़ें जो है इंपॉर्टेंट है जो देखने को मिलती हैं। एक तो आपका मात्रात्मक चीज़ें और दूसरे गुणात्मक। इन्हीं यानी क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव, इन्हीं के बेस पर आप क्या करते हो, कोई भी चीज़ को मेज़र कर रहे होते हो, मतलब मूल्यांकन को या मूल्यांकन कर रहे होते हो किसी भी एक छात्र को लेकर के, किसी एक व्यक्तिगत छात्र को लेकर के, या आप जो है किसी ग्रुप में बात करें छात्रों को, ठीक है। तो ये तो दो बातें हो गई। लिखा फिर हुआ है दूसरी लाइन में आपका यहाँ पे कि विविध उपकरणों की आवश्यकता। दोस्तों यहाँ पर विविध उपकरणों की आवश्यकता ये बताने कहने का मतलब ये है कि आप विभिन्न प्रकार के मूल्यांकन करने के लिए भिन्न भिन्न उपकरणों या भिन्न भिन्न मूल्यांकन करने के लिए भिन्न भिन्न, अ, जो मूल्यांकन के उपकरण हैं उनका आप प्रयोग कर रहे होते हो। होता यह है कि ज्ञानात्मक व्यवहार के मूल्यांकन हेतु, जब आप ज्ञानात्मक व्यवहार की बात करते हो, अ, कि मूल्यांकन हेतु भौतिक परीक्षण, लिखित परीक्षण, निरीक्षण वाली बात हो गई, साक्षात्कार वाली बात हो गई, इन सारी चीज़ों का आप प्रयोग करते हो। मतलब आप, अ, OralTest हो गया आपका, रिटन टेस्ट है आपका, इंस्पेक्शन आप कर रहे होते हो या इंटरव्यू आप ले रहे होते हो, ये ज्ञानात्मक व्यवहार के मूल्यांकन के लिए यूज़ होते हैं। कहने का मतलब है यही आपके विविध उपकरण है। जैसे आप अपने, अ, अपने ऊपर ले लो कि आपको अपना भार मापना है तो आप क्या करते हो, वेइंग मशीन, जो भार, अ, जो नापने मापने वाली जो मशीन होती है, आप उस पर चढ़ के खड़े होते हो और उसके बाद वो मापती है, ये जैसे भी मापती है, ठीक। आपको अपनी हाइट मापनी है तो जो भी आप इंची टेप वगैरह जो भी लेते हो उससे मापन करते हो। कहने का मतलब यह है आप यहाँ पर अलग-अलग चीज़ों का अलग-अलग उपकरणों का उपयोग कर रहे हो। ऐसे ही यहाँ पर जैसे लिखित परीक्षा, मौखिक परीक्षण, निरीक्षण, इन सब के द्वारा जो है ज्ञानात्मक व्यवहार का मूल्यांकन होता है। आगे बात करते हैं, इसमें भिन्न भिन्न उपकरणों की ज़रूरत वाली बात हो गई तो, अ, उपकरणों की आवश्यकता और इसकी। चौथा पॉइंट कहता है कि इसके प्रकार को, मतलब मूल्यांकन के प्रकार को निम्न प्रकार से सूचीबद्ध किया जा सकता है। दो ही प्रकार के दोस्तों जो मूल्यांकन के प्रकार हैं वो देखने को मिलते हैं। पहला आपका है परिमाणात्मक मूल्यांकन यानी कि quantitative evaluation and the second one is गुणात्मक यानी कि क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन। ये दो प्रकार देखने को मिलते हैं। तो इन्हीं के बारे में हमको पूरी तरीके से बात करनी है कि इसमें क्या कुछ होने वाला है। दोस्तों आप लोगों को मैं एक इन्फॉर्मेशन दे दूं, सीटेट, यूपीटेट और रीट के लिए आपका जो है आज से ही, जी हाँ, एटीन्थ ऑफ सॉरी मतलब एटीन्थ ऑफ मार्च से, आज से नहीं मतलब एटीन्थ ऑफ मार्च से आपका कोर्सेज जो है लॉन्च होने वाले हैं। सब्सक्रिप्शंस आप लोग वहाँ पर ले सकते हैं, कुछ पेमेंट करके आप लोग उन क्लासेस को देख सकते हैं। अलग-अलग सब्जेक्ट्स को अलग-अलग टीचर्स पढ़ा रहे होंगे, जिसमें सोशल स्टडीज़ जो है वो मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को आज ही से वो कोर्सेज देखने को मिल जाएंगे। आप लोग आज से ही उसमें एनरोल होना शुरू कर दीजिए, जिनको भी इच्छा है वहाँ पे आने की और अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करने की। एक हफ्ते बाद आज से यानी 18 मार्च से आपके कोर्सेज शुरू हो जाएंगे, डेली आपकी क्लासेस होती हैं। तो औरों को भी बताइए उसके बारे में। मेरे प्रोफाइल पे जाकर के प्लस में आप लोग देख पाएंगे, आज ही लॉन्च होगा जब, ठीक है। आप लोगों को मैं इन्फॉर्म कर दूंगा अलग से भी। दोस्तों ये हो गया, मैं अनअकैडमी की बात कर रहा था अभी तक। यहाँ पर है दोस्तों परिमाणात्मक मूल्यांकन यानी कि क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन। बात कर लेते हैं थोड़ा सा इसके बारे में। लिखा हुआ है कि यह अधिक विश्वसनीय, उपयोगी और वैध होते हैं, ठीक है। ये तो एक बात हो गई, इसमें कुछ ऐसा नहीं, मतलब वैलिडिटी इनकी होती है, विश्वसनीय होती है, आप इसमें विश्वास कर सकते हो। ये जो भी परीक्षा होती है, परीक्षा में जो तरीका होता है मूल्यांकन का, उन पर आप विश्वास कर सकते हो, ठीक है, और उपयोगी भी होते हैं। तीन प्रकार इनके देखने को मिलते हैं जब आप परिमाणात्मक मूल्यांकन की बात करते हो। देखिए, जो भी चीज़ परिमाण में दिखाई दे उसको आप परिमाणात्मक मूल्यांकन कहते हो। तो यहाँ पर मौखिक है आपका, लिखित है, प्रायोगिक या फिर जिसको प्रयोगात्मक परीक्षा आप बोलते हो। इन्हीं तीन के बारे में आगे हम जो है डिटेल में बात करते चलेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मौखिक परीक्षा यानी कि OralTest के बारे में। लिखा हुआ है ग्लेडाइड्स द्वारा शुरुआत की गई। किसके द्वारा? ग्लेडाइड्स, एकदम स्पष्ट तरीके से लिखा हुआ है, इनके द्वारा सबसे पहले इसकी शुरुआत की गई मौखिक परीक्षा की। सुकरात द्वारा इसको महत्वपूर्ण स्थान दिया गया। सोक्रेटिस, सुकरात आप पढ़ के आए हो, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि शुरुआत इनके द्वारा की गई, की गई ग्लेडाइड्स के द्वारा, लेकिन काफ़ी कुछ काम किया जो है सुकरात ने, तो महत्वपूर्ण स्थान मिला इनके कार्यों को, या इनके द्वारा इन्हें इसे महत्वपूर्ण स्थान दिया गया। जब आप OralTest की बात करते हो, OralTest मतलब क्या है, आपसे सामने से कोई खड़ा होकर कोई मौखिक रूप से सवाल पूछ रहा है, ठीक है, वही OralTest की बात हो रही है। मुख्यतः वैयक्तिक प्रविधि है। अब भाई यही होता है ना कि टीचर यहाँ पर मान लीजिए कोई खड़ा है, ठीक है, वो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा। अब ऐसा तो है नहीं सबको इकट्ठे ही क्वेश्चन पूछने लगेगा, एक एक से पूछता है। वो बात अलग है कि सबको खड़ा करता जाए कि आप खड़े हो जाओ, आप खड़े हो जाओ, ठीक है।
तो वैयक्तिक प्रविधि है। मौखिक सवाल एक एक लोगों से पूछा जाता है, बिल्कुल इंटरव्यू जैसा। इंटरव्यू में एक ही लोगों को बैठाते हैं और वहाँ पर पूछ रहे होते हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं, लेकिन मैक्सिमम केसेस में वैयक्तिक उसमें देखने को मिलेगा। मौखिक परीक्षा के कुछ प्रायोजन होते हैं दोस्तों, यानी कि purpose of oral list, OralTest purpose क्या इसकी जो है पर्पज़ है, जैसे स्मरण शक्ति का विकास करना, आप पहली चीज़ बता सकते हो। जो मेमोरी पावर होती है एक तरीके से उसको डेवलप करना। दूसरा आप बता सकते हो मौखिक परीक्षा में लिखकर कि विचार शक्ति और कल्पना शक्ति का विकास को विकसित करना। देखिए ये कैसे विकसित करना, अब आपसे कोई चीज़ पूछा पूछी गई कि बताइए पृथ्वी आ, आ, जो है वेस्ट से ईस्ट की तरफ घूमती है तो क्यों घूमती है, तो आप क्या है विचार शक्ति कल्पना शक्ति का आप अब यूज़ करोगे ना, मस्तिष्क झंझावात और सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो वही बात कही गई है यहाँ पे। ये हो गया आपका अध्ययन किए गए पाठ का अभ्यास और पुनरावृत्ति करना। तीसरा पॉइंट बता सकते हो कि जो भी आप अध्ययन किए हो पाठ उसकी पुनरावृत्ति करोगे, उसके बारे में बताओगे, ठीक। थर्ड चौथा पॉइंट आप बता सकते हो इसमें कि मौखिक परीक्षण में विद्यार्थियों की गति शुद्धता से कार्य करने की आदत डालना, कि वो सही तरीके से काम करें, उसमें कहीं गलतियां ना हो और अच्छे तरीके से काम करें, एक पेस के साथ में काम करें, ठीक है। तो ये सारे आप इसमें प्रायोजन पर्पज़ में डाल सकते हो। दोस्तों मौखिक परीक्षा के कुछ महत्व होते हैं, इंपॉर्टेंस ऑफ OralTest जान लेते हैं उनके बारे में थोड़ा सा। यहाँ पे क्या है, परिश्रम और समय की बचत देखने को मिलती है। अगर आप गुणों महत्व को लेकर के बात करें तो प्रत्येक कार्य को लिखने लिखित रूप में संपन्न करने में अधिक समय लगता है, जबकि मौखिक रूप से आप उसको जो है जल्दी कर सकते हो। वही बात यहाँ पर कही गई है। शीघ्र गति से कार्य, मौखिक परीक्षा की मदद से विद्यार्थी विभिन्न कार्यों को शीघ्र गति से कर सकते हैं, शीघ्रता से उस काम को अंजाम दे सकते हैं। थर्ड पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ आत्मविश्वास में वृद्धि। जब कोई विद्यार्थी किसी समय समस्या को मौखिक रूप से जो है हल करता है तो शीघ्रतापूर्ण उसे पूरा कर लेता है। होता यह है, आपने जैसे पूरा उसे पूरा कर लिया, शीघ्रता से आपका जल्दी से अगर पूरा हो गया और आपको शाबाशी पुनर्बलन मिला कि बहुत अच्छे क्या बात है, आपने सही उत्तर दिया, तो ऐसे में क्या है आत्मविश्वास जो सेल्फ कॉन्फिडेंस वाली जो बात होती है वो इंक्रीज होती है, उत्साह वर्धन होता है, ये भी आप कह सकते हो। स्मरण एवं कल्पना शक्ति का विकास, यहाँ पे अध्ययन कर रहा होता है जो विद्यार्थी, वो अधिक अगर ध्यानपूर्वक तथ्यों को याद रखना पड़ता है उसको जो है, ठीक है भाई, उसको आपको आपने पूछा, आप एक शिक्षक हैं, आपने पूछा, उसको वहीं पर बयां करना है शब्दों में, वर्बली उसको आपको बताना है। तो वहाँ पर स्मरण और कल्पना शक्ति, वो सोचेगा, इमेजिन करेगा कि क्या कुछ चीज़ें थी जो इसमें हमको बताना है, क्या कुछ है जो हमने कंठस्थ किया था, तो पुनः स्मरण वाली बात भी यहाँ पर देखने को मिलेगी। यथार्थ एवं शुद्ध आदत का विकास, यहाँ पे मौखिक कार्य करने से जो स्टूडेंट्स होते हैं आ, उनको जो है मानसिक कार्य अधिक करना पड़ता है, मतलब मेंटल वर्क जो भी है, आप अपने दिमाग के ऊपर, दिमाग में जो भी आपकी चीज़ें हैं, संज्ञानात्मक बातें जो भी हैं, वही तो आप उनको बयां कर रहे होगे अपने शब्दों के माध्यम से शिक्षक को। तो मानसिक कार्य अधिक करना पड़ता है। विद्यार्थी चिंतन, यथार्थता, मनन अधिक करते हैं, चिंतन मनन ज़्यादा देखने को मिलती है, शुद्धता और यथार्थता उसकी वजह से उनमें देखने को मिल जाती है, मतलब परिणाम स्वरूप, ठीक है। तो ये बात हो गई आपके शुद्धता को लेकर कुछ गुणों की बात हो रही है दोस्तों, यहाँ पे कुछ गुण हैं मौखिक परीक्षा के छात्रों में आत्मविश्वास जागृत करना, ये तो अभी आप पढ़ के आओ, अभी मैंने बताया। विचार अभिव्यक्ति, उच्चारण आदि योग्यताएं इनके द्वारा ही होती हैं। विचार को कैसे आप अभिव्यक्त करोगे, उच्चारण कैसे कर पाओगे, वो सारी योग्यताएं डेवलप होंगी। निदानात्मक कार्यों हेतु उपयोगी, बिल्कुल निदानात्मक परीक्षण जैसे होता है आपका, और उपचारात्मक परीक्षण या जो आप टीचिंग शिक्षण की जो बात करते थे, निदान करना मतलब डायग्नोज करना, चीज़ों को पहचानना, ठीक है, यहाँ पर जो भी चीज़ें हैं उनको पहचानना, ये आपका निदानात्मक कार्य होते हैं। मुख्यतः व्यक्तिगत होती है, पर्सन टू पर्सन आपको देखने को मिलता है। और अन्य में कुछ और बातें भी आप बता सकते हो, जैसे कि नियमित शिक्षण प्रक्रिया में मौखिक परीक्षाओं को सरलतापूर्वक प्रयोग किया जा सकता है, ये कह सकते हो आप, ठीक है। जिन क्षेत्रों में लिखित परीक्षाएं संभव नहीं होती हैं वहाँ मौखिक परीक्षाएं आप करा दीजिए, ये भी आप गुण में देखने को मिल जाएगा। कुछ दोष भी हैं मित्रों इसके, जैसे विश्वसनीयता व वैधता का अभाव। देखिए स्टार्टिंग में आपको विश्वसनीय वैधता देखने को मिलती है, लेकिन कभी-कभी आपको जो इसकी विश्वसनीयता है जो मौखिक परीक्षा की होती है और वैधता ज़्यादा देर तक नहीं टिक पाता है आपका, वहाँ पर इसकी विश्वसनीयता जो है वो कम देखने को मिलती है, ठीक है। अलग अलग देखिए मौखिक परीक्षा में हो सकता है कम हो, लिखित और उसमें विश्वसनीयता और वैधता ज़्यादा हो, ठीक है, तो समय ज़्यादा लगता है ऐसे उसमें। क्यों समय ज़्यादा लगता है? क्योंकि आप अलग अलग लोगों से व्यक्तिगत रूप से आप क्वेश्चंस पूछ रहे होते हो, ऐसे में आप इकट्ठा कोई सवाल दीजिए सारे लोग करेंगे, ठीक है। पक्षपात की संभावना ज़्यादा होती है, ठीक है, साइड लेना किसी का, वो ज़्यादा चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। अन्य में आप बता सकते हो कि परीक्षा के आधार पर अंतिम व्यापक और संपूर्ण मूल्यांकन जो है वो संभव नहीं है, यहाँ पर एक पॉइंट आप ये भी कह सकते हो। या समस्त विषयों और समस्त स्तरों पर इसका प्रयोग करना संभव नहीं है, हर एक लेवल पर आप इसका यूज़ नहीं कर सकते। तो ये कुछ हैं दोष जो है दोस्तों मौखिक परीक्षा के। उम्मीद करते हैं कि आपको मौखिक परीक्षा के संबंध में पूरी तरीके से सारी बातें समझ में आई होंगी। अगले टॉपिक में हम लिखित परीक्षा को लेकर के बात करेंगे। तो आज आपकी अनअकैडमी पर स्पेशल क्लास है, ध्यान दीजिएगा, nine to ten P M, ठीक है। अभी दोपहर से ही आपको रजिस्ट्रेशन का ओपन हो जाएगा, कभी भी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। साइंस विज्ञान को लेकर के आज हम बात करने वाले हैं। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। वीडियो को शेयर करते रहिएगा जितना ज़्यादा हो सके। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।